नमस्कार, आप सभी दर्शकों का CEN NEWS चैनल में स्वागत है। बहुजन समाज पार्टी के एक ऐसे वरिष्ठ नेता हमारे साथ हैं आज, हम उनसे आपको रूबरू कराएंगे। महाराष्ट्र में और उत्तर प्रदेश में युवाओं को, कार्यकर्ताओं को जोड़ने का काफ़ी अच्छी पहल शुरुआत कर चुके हैं। हाल ही में कल Mumbai में एक कांशीराम जी का जन्मदिन मनाया गया, जिसमें बहुजन समाज पार्टी के वरिष्ठ नेता भी शामिल रहे। आइए मैं आपको अशोक जी से रूबरू कराता हूं। उन्होंने काफ़ी भार संभाल रखी है, महाराष्ट्र Mumbai में युवाओं को जोड़ने का काम कर रहे हैं। आइए हम उनसे आपको रूबरू कराते हैं। सर, CEN NEWS चैनल में आपका स्वागत है।
तो धन्यवाद।
सर, हाल ही में कल कांशीराम जी का जन्मदिन मनाया गया और आपके पार्टी के वरिष्ठ नेता वहां पे मौजूद थे, आपका काफ़ी बड़ी भूमिका उसमें रही है। किस तरह आप लोगों ने इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज किया, क्या कहना चाहेंगे?
बिल्कुल, आपने देखा कल कि बड़ी <clears throat> बड़े पैमाने पे वहाँ पे लोग उपस्थित थे। हमारे सभी कार्यकर्ता, सभी पदाधिकारी मान्यवर साहब की जयंती पे कल उपस्थित रहे। चौरासीवीं जयंती हम लोग कल मना रहे थे, पूरे देश में मनाया गया। आ, मैं तो ज़्यादा करके जौनपुर में रहता हूँ, क्योंकि जौनपुर में से बहन कुमारी मायावती जी का अगर आशीर्वाद मिला तो मैं वहाँ से चुनाव लड़ूँगा पार्लियामेंट का, क्योंकि आ, उनके हाथ में अभी सब कुछ है। और आ, मेरा पूरा प्रयास है कि बहन जी का मुझे आशीर्वाद मिलेगा, मैं वहाँ से चुनाव लड़ूँगा। तो मैं उनका भी कहना रहता, बॉम्बे में मेरा प्रो, प्रो, आ, ये व्यापार है, तो मैं एक दो दिन के लिए जब भी यहाँ पे आता हूँ तो मैं यहाँ पे बहुजन समाज पार्टी के साथ रहता हूँ। मैं बहुजन समाज पार्टी का एक सिपाही हूँ। और कल जो कार्यक्रम हुआ आपने देखा, कार्यक्रम में आ, हमने जो अरेंजमेंट वहाँ पे किया था तो पूरी तैयारी के साथ थे। हमारे हमारे वहाँ पे उस हाल में आ, बहुत सारे लोगों का प्रोग्राम होता है, लेकिन ऐसा प्रोग्राम नहीं हुआ जैसा कि कल हम लोगों ने किया था। और उसके मुख्य अतिथि हमारे राष्ट्रीय महासचिव, तीन तीन बार राज्यसभा सांसद बने एडवोकेट माननीय सम्मानीय वीर सिंह साहब वहाँ पे मौजूद थे, मैं था और हमारे सारे पदाधिकारी थे वहाँ पे। हमने बड़े हर्षोल्लास से जयंती मनाई। दूसरा, हमको कल उत्तर प्रदेश में दो सीटों पे जो विजय मिला, आ, हम फूलपुर भी यहाँ पे जीते और यहाँ पे गोरखपुर भी हम जीते, सीट को जीते। सिर्फ बहन जी का इशारा था समर्थन का, वो नतीजा आपने, रिजल्ट आपने देखा होगा। अगर बहन जी समर्थन करेंगी, बहुजन समाज पार्टी अगर साथ में मिलकर लड़ती है तो कुछ उसका नज़रिया कुछ और रहेगा, क्योंकि बहन जी के हाथ में है जो भी डिसीजन होगा। इस बार मैं आपको बताना चाहूँगा कि बहुजन समाज पार्टी अगर अकेले भी लड़ेगी पूरे देश में तो उसका अच्छा रिजल्ट रहेगा। और कहीं न कहीं हम ऐसी ये करेंगे, रिजल्ट हमारा आएगा कि बहन कुमारी मायावती के अलावा और कोई प्रधान प्रधानमंत्री नहीं बन पाएगा, ऐसा ऐसा रिजल्ट आएगा बहुजन समाज पार्टी।
सर, मैं जानना चाहूँगा कि अभी आपने कहा कि उत्तर प्रदेश जौनपुर से आप चुनाव लड़ेंगे, आप जौनपुर के रहवासी हैं और आपकी जो पार्टी की मुखिया है उन्होंने अगर टिकट दिया तो वहाँ पे चुनाव लड़ेंगे, क्या कहेंगे अभी वहाँ की क्या हालत है आम जनता की, आम लोगों की, और किस मुद्दे पे आप काम कर रहे हैं वहाँ पे?
देखिए, उत्तर प्रदेश में अभी जैसे मैंने बताया कि अभी दो चुनाव उपचुनाव हुए, कल ही रिजल्ट आया, परसों रिजल्ट आया, आपको आपने देखा होगा वहाँ पे कि सारे लोग भारतीय जनता पार्टी के विरोध में हैं। तो विरोध से ये पता चलता है कि सारे लोग ऊब चुके हैं, क्योंकि ये जो लुभावने भाषण होते हैं, सिर्फ कहने की बात जो होती है वो ज़्यादा दिन तक चलती नहीं। अभी मुझे तो खतरा है कि अगर मोदी जी भी बनारस की सीट से वापस लड़ेंगे तो उनकी बहुत बुरी हालत होगी। आ, मुझे पूरा भरोसा है वहाँ से उनको, मैं तो उनको यही कहूँगा कि अगर उनको आ, कुछ करना है, चुनाव लड़ना है तो बनारस से न लड़ें, क्योंकि उत्तर प्रदेश की सारी जनता भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ में है और उसके खिलाफ, उसके अगेंस्ट वोटिंग होगी और अगेंस्ट अगर वोटिंग होगी तो मैं उत्तर प्रदेश में कहना चाहूँगा कि सारी सीटों में से जो भी फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा बीएसपी जिस पे लड़ेगी, फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा सीटें बहुजन समाज पार्टी को जाएंगी और ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पे सीटें बहुजन समाज पार्टी को।
कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने अपनी दो सीट खो दी है, जिससे पूरा उत्तर प्रदेश में घमासान मचा हुआ है। अब देखना यह है कि आने वाले 2019 के चुनाव में क्या रवैया होती है, कौन सी पार्टी सबसे ज़्यादा सीट लाती है। अशोक जी से जानते हैं। अशोक जी क्या कहेंगे, अभी आप लोगों की क्या भूमिका है उत्तर प्रदेश में, 2019 की चुनाव की तैयारी कर रहे हैं आप लोग, किस तरह कर रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे?
देखो, तैयारी हमारी पहले से भी अच्छी तैयारी थी। अगर ईवीएम का घोटाला नहीं होता, बहन जी ने जो डिक्लेयर किया था, जिस दिन रिजल्ट आया था 2017 का जो विधानसभा का चुनाव था, 2014 में तो लोगों को लगा कि नहीं आ, कुछ गड़बड़ नहीं हो सकता है, जनता कांग्रेस से तंग होगी, ऐसा हुआ है। लेकिन 2017 में जो हुआ उससे पूरा साबित हो गया। बहन कुमारी मायावती जी ने आ, बता दिया कि ईवीएम का घोटाला था और इस तरह से उन्होंने सरकार बनाई। और आ, मैं आ, कहता हूं कि बहुजन समाज पार्टी का रिजल्ट तभी भी 2017 में भी बहुजन समाज पार्टी की सरकार होती अगर ईवीएम का घोटाला नहीं होता तो। हम पूरी उसके ऊपर बहन जी ने केस किया हुआ है, बहुजन समाज पार्टी की तरफ से केस हुआ है, आपको अदालत में ये केस पेंडिंग है, आपको पता होगा। और सा, बाकी सारी चीज़ें जो वो, वो बहन जी को पता है। लेकिन मैं आपको इतना ज़रूर बताऊंगा कि अब जो 2019 का चुनाव जो होने जा रहा है उसमें बहुजन समाज पार्टी के अलावा और कोई भी मजबूत नहीं होगा, ज़्यादा से ज़्यादा सीटें बहुजन समाज पार्टी को मिलेगी। हमारी पूरी तैयारी है।
कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने बड़े बड़े तो दावे किए थे, ये दावे फेल नजर आते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की दो सीट जाने की वजह से विरोधी अब ताकत में आ चुके हैं। कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश की जो इस समय रणनीति है भारतीय जनता पार्टी की फेल हो चुकी है। आइए अशोक जी से जानते हैं। अशोक जी, आप Mumbai के दौरे पे हैं, Mumbai में आप आते जाते हैं, लेकिन आपको बहुत बार Mumbai के ऐसे बड़े प्रोग्राम में देखा गया है, तो यहाँ पे युवाओं को किस तरह जोड़ने का काम करते हैं अपने पार्टी में आप?
देखिए, Mumbai में हमारा बिजनेस है, हमारा व्यापार है, हमारा एक स्कूल है, कंस्ट्रक्शन है, तो महीने में दो चार बार हमको आना पड़ता है। हम आते हैं ज़्यादा करके तो हम जौनपुर में, जैसे आपको बताया मैं, आ, तो यहाँ पे आता हूँ तो प्रोग्राम में मैं शामिल रहता हूँ। सामाजिक प्रोग्राम होता है उसमें भी शामिल रहता हूँ, पार्टी का प्रोग्राम रहता है उसमें भी मैं बहुजन समाज पार्टी का प्रोग्राम रहता है उसमें भी मेरी अहम भूमिका रहती है, मैं रहता हूँ। मैं युवाओं को पूरी तरह से यहाँ पे जोड़ रहा हूँ, उत्तर प्रदेश में भी जोड़ रहा हूँ, जौनपुर ज़िले में भी जोड़ रहा हूँ, यहाँ पे भी जोड़ रहा हूँ, क्योंकि जौनपुर के ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ पे Mumbai में हैं, सबसे ज़्यादा जौनपुर के लोग Mumbai में हैं, तो उनको एक संदेश मिलता है, युवाओं को एक संदेश हम हम देते हैं कि अगर कोई युवाओं के बारे में कुछ सोच सकती है तो बहुजन समाज पार्टी सोचती है, बहन कुमारी मायावती सोचती है, बेहतर सोचती है, वो कहने पे नहीं करने पे भरोसा रखते हैं। तो बहुजन समाज पार्टी करने पे भरोसा रखती है, बहन कुमारी मायावती जी करने पे भरोसा रखते हैं। इसलिए युवाओं से हम अपील करते हैं कि बहुजन समाज पार्टी का साथ दें, देश का विकास तब होगा जब बहुजन समाज पार्टी सत्ता में आएगी।
मैं और एक सवाल आपसे जानना चाहता हूँ, ये बड़ी सवाल है। अभी जो हाल ही में चुनाव हुआ, बीजेपी के हाथ से दो सीट गई है, जिसमें आपकी मायावती जी उसमें अखिलेश यादव को पूरा सपोर्ट किए थे और दो सीट वहां से भारतीय जनता पार्टी ने अपना खो दिया है। तो क्या आने वाले चुनाव में पार्टी की गठबंधन होगी या दोनों पार्टी मिलकर चुनाव लड़ेगी, ऐसा कुछ रणनीति है?
ये ये तो पूरा अधिकार बहन जी के पास है, इसमें मैं कुछ नहीं आपको कह सकता, क्योंकि बहन जी जो जैसा सोचेंगे वैसा ही होगा। बहन जी अगर अकेले दम पे भी लड़ेंगी तो भी बहुजन समाज पार्टी की ज़्यादा से ज़्यादा सीटें उत्तर प्रदेश में आएंगी और बहुत सारी सीटें पूरे मैं देश से कुछ न कुछ, कहीं हर स्टेट से कुछ न कुछ सीटें आएंगी। इसलिए मजबूर हो जाएगा, कोई भी मजबूर हो जाएगा कि बहुजन समाज पार्टी के बगैर सरकार नहीं बन पाएगी।
कहीं ना कहीं जिस तरह कल Mumbai में कांशीराम जी की जन्मदिन मनाई गई और जिस तरह वहाँ पे कार्यकर्ताओं का सम्मेलन देखा गया, एक सम, भारी संख्या में लोग वहाँ पे मौजूद थे, कहीं ना कहीं बहुजन समाज पार्टी में कार्यकर्ता अब खुश नजर आ रहे हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी ने अपनी दो सीट खो दी है। अब देखना यह है कि 2019 के चुनाव में किस पार्टी का सबसे ज्यादा कैंडिडेट होगा। खैर, अशोक जी आगे बढ़ रहे हैं, युवाओं को जोड़ रहे हैं, अपने पार्टी के माध्यम से लोगों तक संदेश लेके जा रहे हैं और वापस इस बार चुनाव में अगर पार्टी टिकट देती है तो 2019 में वो चुनाव लड़ेंगे और वहां पे बिगुल बजाएंगे। कैमरामैन आनंद गौड़ के साथ Raj Pandey, CEN NEWS, Mumbai.